ये गूगल का पौधा है पौधा नहीं कहेंगे, इसको कटिंग कहेंगे, जो अभी अभी या यूँ कहें कि चार दिन पहले लगाई है। ये एक जंगल है बारीघाटा का जंगल, जहाँ पर वनविभाग गूगल के पौधे लगा रहा है। निसंदेह तारीफ होनी चाहिए। ये हम एक एनीकट भी देख रहे हैं, या हमको कुछ कार्यकर्ता बंधु मिले जब उनसे पूछा कि हम वृक्षारोपण कर रहे हैं और वृक्षारोपण में गूगल के पौधे ऐसे पौधे होते हैं जिनको बरसात से कुछ दिन पहले लगाना होता है। ये एक टेक्निक है। मैं एक बड़े गूगल के पेड़ को बता दूं आपको, बड़ा खूबसूरत है गूगल, जिससे बहुत सारी औषधियाँ बनती है, जिससे जिसको कहते हैं कि धूप बनती है। ये इस तरह का ये ओरिजिनल गूगल है, जिसकी इस तरह से खाल हटती है। इसको यहाँ से, जैसे इसको यहाँ से काटा और इधर लगाया। देखिए, वनविभाग निसंदेह सुंदर कार्य कर रहा है। हम यहाँ की जो सिरणवा की पहाड़ियाँ देख रहे हैं, यहाँ मुझे एक और ये गूगल का, ये भी अभी लगाया भैया, ये एक अभी लगाया है, ये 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 देखिए आप, इसको देख के आपको सच में आनंद आएगा कि हम जिस हवा को ले रहे हैं ना, इसमें परिश्रम किया जा रहा है। ये एक सुंदर सा एनिकट है, यहाँ बहुत सारे खड्डे खोदे हुए हैं और ये लेबर के द्वारा, क्योंकि यहाँ मशीनरी पहुँचती भी नहीं है, सब लेबर है। मैं आज इन लेबर से मिला तो मुझे सच में आनंद आ गया। और ये जगह जगह इंटीरियर में इस तरह से खड्डे खोदे गए हैं। गूगल एक ऐसा पौधा है, आपकी जानकारी में बता दें कि ये ये जितना गुणकारी है उतना ही इसकी विशेषता ये है कि ये बिना पानी का पौधा है। या पानी चाहिए ही नहीं, बस बरसात में चार महीने बरसात हो गई तो समझिए कि पानी आपको वो पौधा पनप जाएगा। ये एक एनिकट हम देख रहे हैं और ये वनविभाग का ही एनिकट है जो बिल्कुल जिसको कहते हैं मजबूती से बना हुआ है। जल संरक्षण की ऐसी व्यवस्था तारीफ़ काबिल है, बहुत बढ़िया एनिकट है। और जब भी मुझे लगता है अब की बार जब कभी बारिश में ये लबालब भरेगा तब हम आपको इसकी खूबसूरती अवश्य दिखाएंगे। ये एक तरह से तालाब का तालाब है और ऐसे एनिकट वनविभाग जंगलों में, पहाड़ी क्षेत्रों में बनाता है और यही कारण है कि ये क्षेत्र जंगली जानवरों की पसंदीदा जगह होती है। या हम देख सकते हैं ये ये बारीघाटा की खूबसूरती को हम ऐसे ही नहीं कहते, ये सच में यहाँ देसी वृक्ष खास तौर से धो के पेड़ों की बहुत भरमार है। पूरा का पूरा बारीघाटा का से लेके जिसको हम कहें कि ठेठ आगे तक लोटाना और उससे आगे स्वरूपगंज और ये तमाम जो हम अरावली पर्वतमालाएँ देखते हैं, ये वृक्षों से लदी हुई पर्वतमालाएँ हैं। लेकिन इनको सहेजना और इसके साथ में और नए पौधे रोपित करना हम आज ये देख रहे हैं। देखिए, देवनगरी के देव दर्शन लगातार ये ये प्रयास ज़रूर करता है कि जहाँ भी कुछ अच्छे कार्य होते हैं, हम उन कार्यों को समाज तक पहुंचाएँ और उनकी अनुमोदना हो। यहाँ इनका जो भी सिस्टम, बहुत सारे हम यहाँ मुझे लगता है सैकड़ों खड्डे खोदे हुए हैं, सब में गूगल लगेगी, सब में और दूसरे पेड़ लगेंगे। और यहाँ ये वन विभाग की एक व्यवस्था और है। यहाँ इस तरह से एक पानी का टैंक बना रखा है, निकट तो हमने ऊपर देखा ही था। इस टैंक में जब विषम परिस्थिति आती है, ख़ास तौर से गर्मियों के दिन आते हैं और आवश्यकता लगती होगी तो इनको पानी भी पिलाया जाता होगा, पिलाते होंगे। और इस तरह से हमने आज चूँकि प्रवेश तो उस स्थान से किया जिसको हम स्मृति वन कहते हैं। मैं स्मृति वन के कुछ पौधे भी आपको बताऊंगा। ये ये हम देख सकते हैं, ये गूगल हमको सामने गूगल की एक डंडी लगाई है और गूगल का पौधा लगता ही इस तरह से है डंडी के रूप में। और ये खूबसूरती, ये जंगल, ये वृक्षारोपण हम कई बार मीडिया के माध्यम से सुनते हैं कि वनविभाग अपने ढंग से वृक्षारोपण करता है। तो मन में ज़रूर ये विचार आते थे कि पहाड़ों में वृक्षारोपण करना कैसे संभव है, लेकिन आज हम यहाँ प्रैक्टिकल देख रहे हैं। पहाड़ की ऊंचाइयों पर भले ही वृक्षारोपण कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन जहाँ ये मैदान जैसे है, तलहटी जिसको हम कहेंगे, वहाँ हम देख सकते हैं सैकड़ों की संख्या में खड्डे खोदे हुए हैं और इनमें पौधे लगेंगे और पौधे पनपेंगे, पनपने भी चाहिए। ये हम इस तरह से देख रहे हैं। ये ये वन क्षेत्र है जिसको कहते हैं कि जिसको बारीघाटा का ये एक तरह से जंगल हम कह सकते हैं। और ये क्षेत्र इसीलिए आबाद है कि यहाँ पूर्णतः जंगल कटाई पर रोक भी है। और नए पौधे देखिए देखिए ये बहुत सारे एक तरह से खड्डे लग चुके हैं। और यहाँ भले ही कोई प्रोग्राम हो या ना हो लेकिन वृक्षारोपण ज़रूर होता है। और एक ज़रूर है, क्योंकि वृक्षारोपण ही नहीं, उनको संरक्षण भी आवश्यक होता है। यहाँ हम एक बोर्ड भी देख रहे हैं कि वृक्षारोपण 12 पॉइंट हेक्टेयर में ये शायद इसी साल का है। अच्छा उन्नीस बीस में ये इस तरह का वृक्ष। खैर ये एक वन विभाग का जो एक तरीका होता है। नमस्कार। ओहो, सर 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 सर। आज हमारा हालाँकि जंगल भ्रमण का था कि भाई वन विभाग के इन विषम परिस्थितियों में कैसे काम करता है तो हमको यहाँ दो कर्मचारी भी मिले हैं, ये भाई भी मिला है। ये ईश्वर सिंह जी हैं और आपका शुभ नाम क्या है? अशोक भाई है। क्या आप देखिए, हमने भी वृक्षारोपण से जुड़े हैं, बहुत सारे लोग जुड़ते हैं। आप क्या इनमें क्या, कौन से पौधे लगाएँगे जंगल में?
इसमें आयुर्वेदिक प्लान लगेगा सब।
ये क्षेत्र, ये बोर्ड क्या अभी ताज़ा है या पिछले साल का है?
हाँ नहीं अभी तैयार किया है।
2019-20 का है।
हाँ
अच्छा अच्छा ठीक है। तो ये लगभग साढ़े बारह हेक्टेयर में ये वृक्षारोपण का आपका योजना।
हाँ।
कितने पेड़ लगेंगे सर?
इसमें सत्रह हज़ार।
सत्रह हजार पेड़ लगेंगे और निश्चित रूप से लगेंगे और उनको बरसात जाने के बाद पानी की भी व्यवस्था आप करेंगे।
तो ये यहाँ होदी बनाई है।
मैंने देखी हौदी, मैंने देखा हौदी देखा, आपका एनिकट देखा, तो इसमें खास तौर से करौंदे लगेंगे।
करौंदे है आंवला है।
अच्छा, आंवले भी लगेंगे, बरसात के बाद लगेंगे सीधे।
हाँ हाँ।
ठीक है, ठीक है। और गूगल अब लग रही है, गूगल हमने देखा अभी बहुत सारी गूगल आप लगा रहे हैं और ये अपने स्पेशल मेडिसिनल प्लांट लगेंगे।
गूगल गूगल और मेडिसिन।
फिर सवाल होगा कि उनका फिर उपयोग तो बाद की बात है, एक बार वो पनप जाएँगे तो फिर उपयोग की बात है। चलिए, ये एक खूबसूरत दृश्य ये हमने आपको दिखाया। मैं उन लेबर को ज़रूर बता दूँ, क्योंकि मैं हमेशा जो जो रूट में जो काम करते हैं उनका ज़रूर हम उनको हमेशा नमन करते हैं। ये जो हम बस्ती जैसा देख रहे हैं ये सब वो लोग हैं, क्योंकि यहाँ हम को जैसे अभी ईश्वर सिंह जी बता रहे थे कि ट्रेंड स्टाफ, जिसको कहें ट्रेंड लेबर नहीं मिलती, क्योंकि पौधे लगाना भी एक तरह से एक ट्रेनिंग होनी चाहिए इसमें। और ये सब जो हम जिनको देख रहे हैं, अभी इनका रेस्ट का समय है, लेकिन ये सब विधिवत तरीके से वृक्षारोपण करते हैं और इनकी ये सारी व्यवस्था यहाँ वन विभाग करता है। इसके लिए हम निस्संदेह इनका साधुवाद करते हैं। और मैं मेरी अंतिम बात को कह के बात को विराम देता हूँ। ये जहाँ हम खड़े हैं ये स्मृति वन है, ये ये वो स्मृति वन है जहाँ कई साल पहले वृक्षारोपण हुआ था। काफ़ी पौधे पनप चुके हैं। बड़े बड़े हम जिन नीमों को देख रहे हैं, ये वो स्मृति वन की नीम है। लेकिन यहाँ कई चीज़ें आज हमने आपको बताने का प्रयास किया। ये स्मृति वन की सफलता यहाँ दिख रही है। यहाँ हम इधर बारीघाटा का जंगल देख रहे हैं। यहाँ वनों में, पहाड़ों में कैसे वृक्षारोपण होता है, ये सबसे चुनौती का काम। हम किसी चौराहे पर वृक्षारोपण कर सकते हैं, उसमें ट्री गार्ड लगा सकते हैं, उसको, उसका एक बढ़िया सा फोटो आती जाती दुनिया देखती है। लेकिन जंगल में इन पेड़ों को देखने का काम केवल कुदरत करती है। ऊपर से गुजरने वाले बादल करते हैं, यहाँ के वन्य जीव करते हैं और प्रकृति करती है। मैं वन विभाग का इस सुंदर कार्य के लिए साधुवाद करता हूँ और इन टीम का करता हूँ। मैं सच में अगर कायल हूँ तो इन श्रम वीरों का ज़रूर हमको कायल होना चाहिए। धन्यवाद, नमस्कार।